हलो गाइस वेलकम तो मैं चैनल मैं नेम इस अभीशेक आज अब डिसक्स करें ब्लॉक स्थाइफर मोड्स डालता रहता हूं अब लेट स्टार्ट हमारे पांच दिफ्रेंट मोड्स अपरेशन होते हैं जो कि हम अब भी डिसक्स करने वाले हैं मतलब चैनल कोड़ेशन अब है और तो तो इसलिए हमारे 5 जबसे पहले हम पढ़ते हैं हमारा इलेक्ट्रोनिक कोड़ बुक मोड पांचों में यह हमारा सबसे सिंप्लेस मोड और इसमें क्या होता है सिंपल सा मार जो फ्लेंटेक्स है ना उसको डिवाइड करते हैं इंट्व नमबर ऑफ ब्लॉक सम बनाते हैं ठीक है सब का जितने भी मारे मैसीज होंगे उनका हम पहले कर देते हैं अगर हमें रिक्वाइड होती है इस मेस्जिस नौट मॉल्टिपल ब्लॉक साइज दैन पाड़िंग इस दनो कि कुछ भी आप कर सकते हैं जैसे भी आप प्रोग्रामिंग कर रहो एक एक ब्लॉक लेंगे उसका इंक्रिप्शिन करते जाएंगे तो उसमें हम से देखेंगे वही चीज लिखी हुए यह वही उसक्रिप्शन प्रॉसस एग्जामपल लिखने सीधा ब्लॉक साइज सपोस्ट फॉर एंग्जामपल फाइव है एंड हमारा प्लेंट एक्स है हेलो एवर्य तो हैलो तो हैलो तो आ गया हमारा फिर्स ब्लॉक में सेकेंड मां एवरी और फिर इसमें आ गया वन अब हमारे पांच-पांच हमारे ब्लॉक साइज है क्योंकि फाइव फाइव चारक्टर होने चाहिए तो यहां पर हमारी दो स्पेसे बच्छी तो यहां पर पैडिंग करी है इस एक्स एक्स अपना इंक्रिप्शन अलगॉरित्म लगाए गणा बन जाएगा तो इसी करते करते सबी ब्लॉक हमारे कनवर्ट हो जाएगे साइफर व्लॉक्स में So this की की वहां पे थी यहां पे लगेगी लगाई यहां पर लगेगी लिग एक लगाएंगे तो आपको फ्ली टाइक बलॉग एपको प्लेंट प्लोक निल जाया ज़ाए जो अब कप आपको एन्ट पाँच पर अकश्त के लिए करोगे अभी हमारे इस वाले इंपल में तो तीन सही रहता है बड़े अगर हमारा डेटा बड़ा होगा उसमें ज़्यादा वाल्यूस होंगी एट विल नॉट बी सिक्क्यूर एट ओल नॉट सिक्क्यूर वही चीज बने यहां पर लिखी हुई है अगर आपकी सेम ब्लॉक्स हो गई सपोस्थ यहां पर मेरा हैलो है तो फिर म मेरा कुछ ऐसे करके टेक्स मनता है एक एक और यहां पर मेरा हैलो लिखा है इसको मैं अगर करता हूं इसमें मेरा कोई रांडम डिजेट होता है जैसे हैस डॉलर करके 3-4 तो अगर दोनों चीते सेम है इसका साइफर अलग अलग आ रहे है तो जो अटाकर है उसके लिए डि जो हमने समझिये कि रहा कि same blocks होंगे तो उनका same ciphertext generate होगा है इस वाले case में हमारा यह seal नहीं होता है अगर हमारे same blocks भी होंगे hello hello वारा जो से मैंने आपको बताया था तो हमारा जो ciphertext generate होगा that will be completely different तो उसका limitation यहाँ पर हमने overcome कर गया इस वाले mode में तो cvc start करते है to overcome security issues of the ecb mode because in ecb if the same block appears then ciphertext produce will be same वही जो मैंने आपको बताया है बिल्कुल same now इसमें guys हम input कैसे देते हैं वो देखते है input to the encryption algorithm जो हम देते हैं जैसे हमारा यह diagram भी देखते चलिया encryption algorithm में इसमें input कैसे दे रहे हैं हम simple plain box को input नहीं दे रहे हैं इसको हम exhaust कराना है with the help of what यहाँ पर initialization vector है यह हमारा first round में ही होता है सिरफ initialization vector is used only in the first encryption and the first description round फिर बाकी के जो हमारे rounds होंगे गाइस देखो diagram भी रहा नीचे बाकी के जो मेरे rounds होंगे अब जैसे मेरा second round plain text block 2 के रहे में बात कर रहा हूं तो जो मेरा cipher block बंद बनेगा ना इस वाले पूरे process के बाद इसको मैं यहाँ पर और फिर में इसको next अपने encryption algorithm में यहाँ पर as I input pass करूँगा okay so friends यह हमारा process हो गया इन्पूर्ट कैसे होता है इन्पूरिटिकल भी देख लेते हैं मैंने लिखके रखा हूँ है जो जैसे मैंने आपको पता है cipher block 1 जो मारा बना है वो इसको हम input देंगे second round में third round में cipher block 2 जाएगा and so on तो repeatedly patterns are not exported अब इसी वज़े से इसी कारण से जो भारी limitation थी limitation क्या थी previous वाले में कि आपके same blocks होंगे hello hello अगर block होगा तो उसका output जो है same आएगा अब यहां पर हमारा output same नहीं आएगा क्यों same नहीं आएगा because of this exor operation पहले हम simple अपना plain text block को सीधा encryption algorithm में दे रहे थे यह उसमें लगा रहे थे but हम यहां पर क्या कर रहे है जो हम इसको भेज रहे है तो simple हम यहां पर exor operation perform कर रहे है with the help of what अपना cipher block 1 तो इसी वज़े से हमारे अगर दो same block भी होंगे ना तो इसका output जो generate होगा that will not be same and one another important thing यहां पर भी जो similarity क्या होगा कि same key हमारी यूज होते है encryption और decryption के लिए आपको इसको सबसे पहले करोगे encryption algorithm में बेजने से पहले किसके साथ initialization वेक्टर के साथ let me zoom it out a little bit तो पहले राउंड में encryption algorithm or decryptional algorithm initialization वेक्टर के आए गाई तो data block of same size अगर आपका पांच बिट का data है तो पांच बिट का ही हमारा initialization block होगा एक्सार करोगे encryption करोगे key लगाओगे simple ciphertext block 1 बनेगा second block जब आप इसको encryption करोगे तो encryption algorithm में second block लोगे cipher block 1 जो आपका बना यहाँ पर दैजा input दोगे एक्सार कराओगे इसको simple फिर simple अपना वही process से key लगाएंगे आप हमारा cipher block 2 बनेगा 10 block 10 बार हमारा process चलेगा अब इसका decryption process देखने है friends अब decryption में क्या होगा बिल्कुल इसका reverse process होगा जैसे कि हमने क्या किया था सबसे पहले मैं आपको क्या वाला initialization vector will be used in first encryption and first decryption process so that's why cipher block 1 जो आपका बना है उसको आपने decryption algorithm में लगाया key use करी बिल्कुल वही same key use होगी आपकी and friends जो इसका आपका output आएगा decryption algorithm में लगाने के बाद उसको एक्सार करेंगे with the initialization vector only in the first round इससे आपको क्या बहुत रहे हो plain text block 1 ठीक है plain text जो हमारा था अब दिको बिल्कुल reverse process किया हमने जो हमार पास cipher block था इधर पर cipher block है हमने यहां पर encryption process लगाया था तो इधर पर decryption process लगाएंगे key बिल्कुल सेम है फिर उसका हमारा ultra jam process चल रहे है तो यहां पर हमने इसका पर इसका रिजल्ट रहे है तो इसको इसका रिजल्ट रहे तो यहां पर यहां पर encryption कर रहे थे तो यह यह यहां पर doing what cipher blocks only यहां पर हमने cipher blocks use करेंगे and simply you will get what plain text block this is what we call as decryption process अगर आपके 56 ciphers और होगे तो हर उसके लिए it's block के लिए के दो लेगा की लेगा ची लेगा उसका आउटपुट जए गाइगा egzor करोंगे विद प्रिविएस प्रोसेस के साइफर ब्लॉक के साथ अब थर्ड निए ब्लॉक कि अगर हमें यूज कर रहे हो तो मेरा और सब्सक्राइब साथ चाइफर ब्लॉक टूक के साथ अन्सौ तो अब friends इसका नम हमारा CBC क्यों पड़ा देट है Cipher Block Chaining Mode क्योंकि 1st Cipher Block को हम 2nd वाले राउंड में यूज कर रहे है 2nd वाले को 3rd राउंड में यूज कर रहे है and so on so there is a chaining going on कह सकते हैं हम लोग in all the succeeding rounds so it is a Cipher Block Chaining Mode यह होता है और इसका एक और limitation होता है if you want to take the screenshot आप ले सकते हैं यह हमारा हो गया CBC और इसके diagrams now guys the thing is हमारा previous जो ECB mode था उसकी limitation से यहां पर हट गई है कि हमारा अगर same same block होगा तो उसका different cipher text generate हो गया है but अब इसकी भी क्या limitation हो सकते है if we have two identical messages जैसे कि आपका hello everyone hello everyone we have two different plain text blocks that I will talk about plain text block plain text block not plain text block like you write hello how are you and simply hello how are you there are two plain text blocks and if I put the whole process on CBC and initialization vector if I use the same then what I will get is cipher is my whole same limitation this was our so friends we have discussed two two we have discussed in three other videos so this is a long video that's why and if you want to contact me you can follow me on Instagram now you can search DIT name and friends I have made a WhatsApp group so interested students join I will share videos for you which will be beneficial for you on your channel as well as other channels I will share that so if you want to find it you can check that I will give the link in the description so thank you so much take care goodbye